इस वीडियो में आपको पढ़ाया जाएगा contiguous memory allocation क्या होता है, उसकी कौन कौन सी टाइप्स होती हैं और टाइप्स को बड़े एनिमेटेड तरीके से समझाया जाएगा। बहुत ही जगह जगह से मतलब इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके यहाँ पे मैंने मिला दी है, आपको समझाने की बेहतरीन कोशिश की गई है। सभी चीज़ें आपको अगर समझनी है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हरमनदीप सिंह। आज मैं आपको contiguous memory allocation पढ़ाऊंगा, जो कि मेमोरी मैनेजमेंट operating system में एक बेहतरीन टॉपिक है और उसमें इंट्रोडक्शन, टाइप्स चार्ट के माध्यम से पढ़ाया जाएगा, स्टैटिक मेमोरी एनिमेटेड तरीके से और डायनेमिक मेमोरी एनिमेटेड तरीके से समझाई जाएगी। शुरू करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट। पानी में गिरने से किसी की मृत्यु नहीं होती, मृत्यु तब होती है जब तैरना नहीं आता। इसी तरह से परिस्थितियां कभी समस्या नहीं बनती, समस्या तभी बनती हैं जब उनसे निपटना नहीं आता। चलिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले contiguous memory allocation. Contiguous memory allocation एक मेमोरी एलोकेशन टेक्निक्स है जो अलाउ करती है किसी भी प्रोसेसेस को एक कॉन्टिग्यूअस फैशन में स्टोर करना। कॉन्टिग्यूअस मतलब कंटिन्यू, किसी भी मेमोरी में कंटिन्यू स्टोर होगी कोई भी प्रोसेस, और सारी की एंटायर प्रोसेस एक सिंगल एंटिटी की तरह बिहेव करेगी। ठीक है, टाइप्स देखिए कॉन्टिग्यूअस की फिक्स्ड पार्टीशनिंग और वेरिएबल पार्टीशनिंग, दो तरह की इसकी टाइप्स है। चलिए, और फिक्स्ड को स्टैटिक बोलते हैं और वेरिएबल को डायनेमिक। अब देखिए स्टैटिक पार्टीशनिंग को विस्तार से समझते हैं। स्टैटिक में क्या होता है, एक फिक्स्ड साइज पार्टीशनिंग स्कीम होती है, मतलब हम मेमोरी को एक फिक्स्ड स्लॉट्स में डिवाइड कर देंगे पहले से ही। देखिए, pre divided into fixed size partitioning, parts में डिवाइड कर सकते हैं पहले ही फिक्स्ड साइज के। और जो साइज होता है ईच पार्ट का, वो फिक्स रहता है और कभी भी चेंज नहीं होता। और each part is allowed to store only one process, एक पार्ट में एक ही प्रोसेस स्टोर होगी। ठीक है, अब देखिए जैसे ये है हमारी रैम है, जिसे हम मेन मेमोरी भी बोलते हैं और फिजिकल मेमोरी भी बोलते हैं। ये हमने पहले से ही कुछ 2 MB, 5 MB, 8 MB कुछ स्टोर करके रख दिए। ठीक है, पहले ही स्लॉट्स कर दिए। देखिए सात तरह के स्लॉट्स हैं। ठीक है, और उनको पहले से ही किसी को 4 MB, 2 MB, 8 MB, 8 MB ऐसे स्लॉट्स में पहले ही डिवाइड करके रख दिया हमने। अब यहाँ देखिए, यहाँ भी यहाँ भी 7 स्लॉट्स हैं, यहाँ भी 7 स्लॉट्स हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सेम मतलब 4 MB 4 MB 4 MB, मतलब साइज जो है वो फिक्स है, यहाँ साइज जो है वो वेरी कर रहा है, लेकिन नंबर ऑफ स्लॉट्स हैं वो 7 के 7 ही हैं दोनों में। दोनों तरह से हम पार्ट्स कर सकते हैं हम इसके। अब देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि प्रोसेस आया P1, 2 MB चाहिए इसे स्टोर करने के लिए। पहले किसी भी रैम में ना आपको समझना पड़ेगा, पहले OS store हो जाता है ऑलरेडी। यहाँ भी देखिए Operating System लोड हो जाता है। फिर प्रोसेस 2 MB की आई, 2 MB store होगी, लेकिन ये साइज़ तो पहले स्लॉट का 4 MB का था, तो 2 MB क्या होगी, वेस्ट, मतलब यहाँ पे ऐसे ही खाली पड़ी रही। तो यही इसकी पहली लिमिटेशन होगी। इंटरनल फ्रेगमेंटेशन, इसे बोलते हैं इंटरनल फ्रेगमेंटेशन, ठीक है, जब इस तरह से मेमोरी वेस्ट हो जाए। अब प्रोसेस 2 आई 2 MB की, यहाँ भी 2 MB का साइज़ है तो 2 MB store होगी, ठीक है। अब प्रोसेस 3 आई 5 MB की, ये 8 MB का पार्ट है तो 5 MB store होगी और 3 MB फिर ऐसी खाली पड़ी रही, वेस्ट होगी। अब प्रोसेस 4 आई 32 MB की, देखिए पहले से ही हमने स्लॉट्स डिवाइड करके रखे हैं, 32 MB का तो कोई भी पार्ट ही नहीं हमारे पास, तो 32 MB की कैंसिल, ये भी इसकी लिमिटेशन होगी। Limit in process size, process size की लिमिटेशन है कि हम पहले से जो प्री डिफाइंड किए हुए हैं उससे ज़्यादा साइज़ की प्रोसेस को स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। तो प्रोसेस 4 आई 8 MB store हो गया, 8 MB ही था हमारे पास, फिर 8 MB ही था, स्टोर हो गया सारे की सारा। फिर प्रोसेस 6 आई 16 MB, ठीक है, स्टोर हो गया। प्रोसेस 7 आई 16 MB, ठीक है, स्टोर हो गया सारा का सारा। अब यहाँ पे खेल आता है प्रोसेस 8 का 4 MB। देखिए जब हमारे पास स्लॉट्स ही 7 है तो 4 MB का तो बात ही नहीं बन सकती। और दूसरी बात देखिए हमारे पास 3 MB यहाँ पड़ा है, 2 MB यहाँ पड़ा है, मतलब टोटल 5 MB अभी भी हमारे पास है। लेकिन हम पढ़ रहे हैं कॉन्टिग्यूअस, लेकिन ये मेमोरी अगर कंटिन्यू होती ना एक साथ में तो ये काम में आ सकती थी P8 4 MB, लेकिन अभी ये नहीं स्टोर हो सकती। तो क्या इसकी लिमिटेशन होगी, एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन। और आगे देखिए limitation of degree of multi programming, इसका मतलब क्या है कि आगे P9, P10, P11, P12 और ज़्यादा प्रोसेस हो ही नहीं सकती क्योंकि स्लॉट्स ही 7 है। देख लो। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ आ रहा होगा, अगर आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। अब शुरू करते हैं हम वेरिएबल पार्टीशनिंग साइज़ की।
देखिए वेरिएबल में क्या होता है, memory is treated as one unit. जो पूरी की पूरी मेमोरी है इसको कोई पहले से डिवाइड नहीं करते, एक पहले से एक वन यूनिट बना के रखते हैं और डिवाइड करते हैं हम रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ठीक है। When process arrive, जब प्रोसेस आती है तो हम पार्ट कर देते हैं equal to size of process, जितने साइज की प्रोसेस है उतने साइज का हम काट देते हैं मेमोरी में, ठीक है। Then partitioning is allocated to the process. अब ये देखिए पूरी की पूरी ये पहले मेमोरी है हमारी, रैम है, मेन मेमोरी पड़ी, तो पहले तो Operating System जाना ही जाना है, चला गया। अब देखिए P1 process आई 2 MB की, तो हमने पूरी मेमोरी में से 2 MB size को काट के एलोकेट कर दिया प्रोसेस P1 को। उसके बाद ये P2 है, 4 MB की आई और 4 MB का काट के एलोकेट कर दिया, ठीक है। अब देखिए एडवांटेज देखिए इसकी, नो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन। जैसे कि वहाँ पे फिक्स्ड में जो मेमोरी थी वो वेस्ट हो जाती थी, बच जाती थी और हम स्टोर नहीं कर पाते थे, लेकिन यहाँ इसमें बचती ही नहीं है। हम पहले जब आती है प्रोसेस तभी हम मेमोरी में एलोकेट करते हैं उसके हिसाब से, ठीक है। तो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन तो है ही नहीं। अब देखिए no limit of size of process, तो साइज़ की लिमिटेशन भी नहीं है, चाहे 2 MB की आ जाए, चाहे 4 MB की आ जाए, चाहे 8 MB की आ जाए, तो वहाँ पे हम स्टोर कर देंगे हम काट के मेमोरी को, ठीक है। तो no limit of number of process, जितनी भी आ जाए, 2-2 MB की 10 आ जाए, 20 आ जाए, तो 2-2 MB की स्टोर कर देंगे हम, तो ये भी इसकी एडवांटेज है, कोई लिमिट ही नहीं है। अब देखिए P3 8 MB की आ गई मान लो, तो 8 MB का टुकड़ा काट के दे दिया। फिर से आ गई 8 MB की, फिर से 8 MB दे दिया हमने, ठीक है। ये प्रोसेस 4 आ गई मान लो, तो फिर से प्रोसेस 5 2 MB की आ गई, तो 2 MB इसको दे दी। तो अब खेल शुरू होता है, जो प्रोसेस 2 और 4 अगर चले जाएं, इनका काम तो मान लो इनका प्रोग्राम रन हो गया, सब कुछ खत्म हो गया, अब ये चले जाएं, चले गए, अब ये खाली रह गया काम, मेमोरी खाली रहेगी। तो यहाँ पे 4 MB और 8 MB की मेमोरी खाली रहेगी हमारे पास, ठीक है। अब आएगी प्रोसेस 6 12 MB की, 12 MB की तो स्पेस हमारे पास है, 8 की यहाँ है और 4 की यहाँ है, टोटल 12। लेकिन 12 MB नहीं दिया जा सकता क्योंकि ये हम पढ़ रहे हैं कॉन्टिग्यूस कंटिन्यू फैशन में होनी चाहिए थी। ये दोनों मेमोरीज स्लॉट्स ये दोनों इकट्ठे होते तो 12 MB चला जाते, लेकिन अब नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये इसकी होगी लिमिटेशन, एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन इसमें रहती है, ये इसकी लिमिटेशन होगी, ठीक है। दोस्तों अगर आपको यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं आप तो ज़रूर आपको अच्छा ही लगा होगा, समझ आया होगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। जो भी कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।